नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आज जरा उत्तर प्रदेश से हटकर या चुनावी राज्यों से हटकर महाराष्ट्र की ओर चलते हैं। आपको खबर मिल चुकी होगी कि NawabMalik, जो महाराष्ट्र विकास अघाड़ी सरकार में मंत्री हैं, एनसीपी के मुख्य प्रवक्ता हैं और SharadPawar के बहुत ही करीबी नेताओं में से एक हैं, वो आज सुबह एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के फंदे में फंस गए। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के लोग जो है, ईडी के लोग वहाँ गए। उनके अलग-अलग खबरें हैं, कोई कह रहा है कि एक उनके घर पर गए, दूसरा कह रहा है उनके दफ्तर में गए। उनके दफ्तर से जो ट्वीट हुआ है उसके हिसाब से उनके दफ्तर में पहुँचे और उस वहाँ से लेकर उनको ईडी के दफ्तर चले गए। उनसे पूछताछ चल रही। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक उनसे पूछताछ जारी है। अब बौखलाहट और परेशानी केवल एनसीपी में नहीं है, पूरी महाराष्ट्र विकास अघाड़ी सरकार में है। और जब महाराष्ट्र विकास अघाड़ी सरकार पर कुछ होता है, आजकल सबसे ज़्यादा जो कूदते हैं उनका नाम है संजय राउत। शिवसेना के प्रवक्ता हैं, राज्यसभा के सदस्य हैं, उद्धव ठाकरे के करीबी माना, माने जाते हैं। हालांकि महाराष्ट्र की राजनीति में लोगों में इस बात को लेकर बड़ा विवाद है कि वो वास्तव में किसके करीबी हैं, उद्धव ठाकरे के ज़्यादा करीब हैं या SharadPawar के ज़्यादा करीब हैं। कुछ लोग कहते हैं कि वो शिवसेना में रहकर SharadPawar का एजेंडा चलाते हैं वहाँ, तो उन SharadPawar की ओर से बैटिंग करते हैं। अब क्या सच्चाई है पता नहीं, लेकिन इतना तो तय है कि संजय राउत जो है वो इतनी जल्दी उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, आपस से बाहर हो जाते हैं कि तुरंत जो है देख लेंगे, बता देंगे, समझा देंगे और बदला ले लेंगे, इस भाषा में बोलने लगते हैं। उनकी भाषा जो है वो, वो किसी राज्यसभा सदस्य की या किसी प्रदेश स्तर के नेता की नहीं होनी चाहिए, जो कि उनकी है। अब उन्होंने कहा कि ठीक है, ये, ये, अग-, ये हमारे राज्य में आकर, जैसे वो बताने की कोशिश कर रहे हो कि राज्य मतलब दूसरा उनका महाराष्ट्र देश है, कि हमारे राज्य में आकर हमारे मंत्री को उठा लिया, इसका मतलब ये है कि ये महाराष्ट्र सरकार के लिए चुनौती है। तो क्या करेगी महाराष्ट्र सरकार? दिल्ली पर चढ़ाई कर देगी या प्रधानमंत्री या गृहमंत्री को गिरफ्तार कर लेगी? अरे भाई, आप राज्यसभा के सदस्य हैं, आपको इतनी तो समझ होनी चाहिए कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट एक ऑल इंडिया एजेंसी है, वो किसी भी राज्य में कहीं भी कार्रवाई कर सकती है, इसके लिए स्वतंत्र है, इसके लिए उसे किसी राज्य सरकार से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन राजनीति है, कुछ बोलना है, तथ्य नहीं है, तो इसलिए इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करना है।
तो NawabMalik तो ईडी के फंदे में फंस गए हैं, अनिल देशमुख पहले से जेल में हैं। तो SharadPawar के दो सबसे करीबी लोग, एक जेल में है, दूसरा जेल में जा सकते हैं, इसकी जो है संभावना लगातार बढ़ती जा रही है। और ये ये मामला है मनी लॉन्ड्रिंग का, ये मामला है दाऊद इब्राहिम के लोगों की संपत्ति की खरीद का। और खरीद मतलब औने पौने दाम पर। आपको याद होगा कुछ समय पहले देवेंद्र फडणवीस ने आरोप लगाया था कि दाऊद इब्राहिम के आदमी की ज़मीन जो है NawabMalik ने औने पौने दाम पर खरीदी थी। दाऊद इब्राहिम, NawabMalik, SharadPawar, ये नेक्सस खासतौर से दाऊद इब्राहिम और SharadPawar का नेक्सस जो है वो आज का नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बात आज खुद जो है एक तरह से SharadPawar ने स्वीकार की। उन्होंने कहा इस तरह के आरोप मुझ पर भी लगते रहे हैं, इस तरह से मुझे भी घेरा जाता रहा है और आज से नहीं 1990 से। तो दाऊद और SharadPawar के संबंध 1990 से हैं, ये SharadPawar की ज़बानी आप सुन सकते हैं। सीधे उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरे संबंध है दाऊद से, लेकिन लेकिन ये पूरा महाराष्ट्र जानता है, पूरा देश जानता है। इस देश की जितनी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं सबको पता है कि दाऊद इब्राहिम और SharadPawar के क्या संबंध हैं, या दाऊद इब्राहिम का जो तंत्र है उसके बारे में SharadPawar की क्या जानकारी है, उन्होंने किस तरह से उनकी मदद की या नहीं की, इस सब की जानकारी एजेंसियों को है। अब SharadPawar, संजय राउत जो लोग बयान दे रहे हैं वो कह, कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल वेंडेटा है, यानी राजनीतिक बदले की भावना से ये कदम उठाया जा रहा है। ये जो कार्रवाई हुई है ये एनआईए की एक एफआईआर है, ताज़ा मनी लॉन्ड्रिंग का हवाला का मामला है। उसके आधार पर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने दाऊद इब्राहिम का भाई जो इकबाल कास्कर जो जेल में था उसको गिरफ्तार किया। ईडी ने उसके बाद जो है रिमांड पर लिया। उससे पूछताछ के बाद छापे पड़े 10 जगहों पर मुंबई में, और इन, इन सबसे जो जानकारी मिली है उसके बाद NawabMalik को पूछताछ के लिए ले जाया गया है। अब पॉलिटिकल वेंडेटा की बात तो हर उस मामले में कही जाती है जो कानून के मुताबिक काम हो रहा हो। अब लालू यादव को अभी सज़ा हुई है पाँचवीं, पाँचवें मामले में चारा घोटाले के, उसके बारे में भी आरजेडी के लोग और तेजस्वी यादव ये कह रहे हैं कि ये राजनीतिक बदले की कार्रवाई है। अब आप समझिए, पहली बार जो सीबीआई जांच शुरू हुई चारा घोटाले की 1996 में पटना हाई कोर्ट के आदेश पर, वो जेल गए जब एचडी देवगौड़ा देश के प्रधानमंत्री थे, जिनकी सरकार में लालू प्रसाद यादव की पार्टी शामिल थी। उसके बाद उन, उनको जो कन्विक्शन हुआ, उनको जो सज़ा हुई है, सज़ा का बल्कि सज़ा का सिलसिला कहे शुरू हुआ है, उस समय मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे देश के।
तो इसमें बीजेपी का पॉलिटिकल वेंडेटा कहाँ से आ गया? बीजेपी बदले की भावना से कहाँ काम कर रही है? लेकिन आरोप लगाना है तो मतलब ये है कि बीजेपी के शासन में, उसके सत्ता में रहते हुए किसी पॉलिटिकल व्यक्ति के खिलाफ गैर कानूनी किसी काम में कार्रवाई हो तो वो पॉलिटिकल वेंडेटा है। तो इससे खैर ये ये सरकार जो है इन बातों से, इन आरोपों से कोई उसको उसको फ़र्क पड़ता नहीं, उस पर कोई असर पड़ता नहीं। तो NawabMalik का ईडी के चंगुल में फंसना, ईडी के दफ्तर में जाना, पूछताछ होना, ये NawabMalik की बात नहीं है केवल, जैसे अनिल देशमुख की बात नहीं है केवल, ये मामला है SharadPawar का, ये मामला है पूरी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी एनसीपी का। अब प्रधानमंत्री NarendraModi भी गजब व्यक्ति हैं। मुझे मुझे जो है कई बार समझ में नहीं आता कि वो कैसे काम करते हैं। अब आप देखिए किस तरह के मैसेज देते हैं वो। सार्वजनिक मंच से आपने भी सुना होगा, देखा होगा कि वो SharadPawar की प्रशंसा करने का कोई मौका छोड़ते नहीं। अभी हाल ही में जो संसद का बजट सत्र चल रहा है, अभी रिसेस हुई है, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब देते हुए राज्यसभा में प्रधानमंत्री ने SharadPawar की बड़ी प्रशंसा की। तो SharadPawar की समस्या ये है कि सार्वजनिक मंचों से सार्वजनिक रूप से प्रधानमंत्री उनकी तारीफ करते हैं, उनके लिए उनके खिलाफ बोलना मुश्किल हो जाता है। बोलते हैं तो उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं होती, वैसे भी उनके बोलने की क्रेडिबिलिटी है नहीं, कभी नहीं रही है, कम से कम राष्ट्रीय राजनीति में तो नहीं रही है। महाराष्ट्र की राजनीति में भी उनका वो असर पहले जैसा नहीं रह गया है। ये, ये इसी बात से साबित होता है कि उन, उनके सबसे बड़े जो है सलाहकार या कहें मददगार या रणनीतिकार वो संजय राउत बन गए हैं। तो संजय राउत की हैसियत और SharadPawar की हैसियत, अब आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि SharadPawar कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं, और वो, वो अपनी वजह से पहुँचे, उसमें और किसी का कोई योगदान नहीं है। तो SharadPawar के पक्ष में या SharadPawar की प्रशंसा में प्रधानमंत्री बोलते रहते हैं और केंद्रीय एजेंसियां अपना काम करती रहती हैं। तो इससे ये भी एक संदेश देते हैं कि मेरा जिससे संबंध है निजी या जिसकी मैं प्रशंसा कर रहा हूँ, ये मैसेज नहीं है केंद्रीय एजेंसियों के लिए, किसी भी जांच एजेंसी के लिए। आप इस बात की कोई परवाह मत कीजिए, आप इस बात को कतई कंसीडर न कीजिए। वो जांच एजेंसियों से कह रहे हैं कि मैं किसके बारे में क्या बोलता हूँ, प्रशंसा करता हूँ या विरोध करता हूँ, उसकी आलोचना करता हूँ या, या तारीफ़ करता हूँ, इस पर मत जाइए।
आपको कानून के हिसाब से आपको जांच में जो मिले उसके अनुसार कार्रवाई कीजिए। अनिल देशमुख के मामले में भी यही हुआ, अब NawabMalik के बारे में भी यही हो रहा है। तो SharadPawar के लिए प्रधानमंत्री NarendraModi एक पहेली हैं। उनको लगता है कि इनसे दोस्ती हो सकती है, इनके साथ काम हो किया जा सकता है। फिर अचानक लगता है कि नहीं नहीं, ये, ये संभव नहीं है। उनको मालूम है कि NarendraModi किसी भी गलत काम पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। SharadPawar की सबसे बड़ी मुश्किल ये है, SharadPawar सौदा सौदे वाली राजनीति करते हैं, लेने देने वाली राजनीति करते हैं, इस हाथ दो इस हाथ लो, ये वो उस तरह के राजनेता है। उनके लिए मोदी बहुत बड़ी पहेली है। उनको समझ में नहीं आ रहा है कि मोदी से कैसे निपटे। अब जैसे ही उन, उनको जो है राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाने की बात होती है, जैसे उनको जो है प्रधानमंत्री पद का दावेदार बनाने की बात होती है, कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है। प्रधानमंत्री की तारीफ होती है, उसके बाद एजेंसियों की ओर से उनके खिलाफ नहीं हुआ है कुछ, लेकिन ये पता है प्रधानमंत्री को कि SharadPawar नाम के तोते की जान कहाँ बसती है, किस चीज़ में है। अनिल देशमुख और NawabMalik, इनका जांच एजेंसियों के घेरे में आना ये SharadPawar के लिए बुरी खबर है। अनिल देशमुख की भी थी, अब NawabMalik की भी है। NawabMalik जिस तरह से ईडी के अधिकारी जो मुंबई के उनके महाराष्ट्र के चीफ थे समीर वानखेड़े, उनके खिलाफ लगभग रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और आपने देखा होगा कि किस तरह से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नेशनली टेलीकास्ट होती थी। सब जि-, जितने चैनल हैं, राष्ट्रीय हों या रीजनल चैनल हों, सब दिखाते थे। वो एक एजेंडा सेट करने की कोशिश हो रही थी। अब आप देखिए कि ये जो लेफ्ट लिबरल्स का इकोसिस्टम है वो किस तरह से काम करता है। NawabMalik को ऐसे पेश किया जा रहा था जैसे देश का सबसे बड़ा नेता कोई बोल रहा हो, और उसकी बात इतनी महत्वपूर्ण है कि वो सब तक पहुंचनी चाहिए, पूरी पहुंचनी चाहिए, और जब तक वो बोले तब तक उस, उसको दिखाया जाना चाहिए। NawabMalik के बोलने पर रोक लगी है जब समीर वानखेड़े के पिता ने मानहानि का जो है वो मुकदमा दर्ज किया। हाई कोर्ट ने उसके बाद उनके बोलने पर रोक लगाई, फिर भी बोले, फिर जाकर माफ़ी मांगनी पड़ी हाई कोर्ट में। इसके बाद जो है उनका बोलना रुका। अब उनको बोलना है ईडी के सामने। तो ये घेरा महाराष्ट्र में कसता जा रहा है और घेरा ऐसा लग रहा है बाहर से कि SharadPawar और एनसीपी पे कस रहा है, लेकिन ये पूरी सरकार पर कस रहा है। ये सरकार किन लोगों की है, कैसे लोग इस सरकार को चला रहे हैं, उनका अतीत क्या है, उनका वर्तमान क्या है, कैसे लोगों से उनके संबंध हैं, किस तरह का व्यापार करते हैं, किस तरह से ये, ये ऐसे पॉलिटिशियन हैं जिनको आतंकवादियों से और ऐसे तत्वों से मेल जोल रखने में, संबंध रखने में कोई एतराज़ नहीं। उनके, उनके लिए, कई लोगों के लिए तो ये ट्रॉफी जैसा है कि उससे जो है इतने बड़े आतंकवादी से जो है संबंध है, उसके लिए कभी कभी माफ़ी नहीं मांगते। दाऊद के खिलाफ एनसीपी के कितने नेताओं ने बयान दिया है ये याद करना भी मुश्किल होगा। तो इसलिए जो जांच एजेंसियों का, अब एनआईए की भी जांच चल रही है, ऐसा नहीं केवल ईडी की है। ईडी तो इसलिए आया है कि मनी लॉन्ड्रिंग का मामला आ गया, हवाला का मामला आ गया। उसके अलावा जो आपराधिक मामला है उसकी जांच जो है वो एनआईए कर रही है। एनआईए की ही एफआईआर के बेसिस पर ये ईडी ने ये केस, ये पूछताछ शुरू की है। उसी के बेसिस पे जो है इकबाल कासकर को कस्टडी में लिया है। इसके अलावा दाऊद इब्राहिम की जो बहन है जिनका निधन हो चुका है, हसीना पारकर, उनके बेटे से भी पूछताछ हुई है। इसके अलावा छोटा शकील के ब्रदर इन लॉ से भी पूछताछ हुई है। तो ये, ये मामला ऐसा नहीं है कि ये, ये अब ये भी आरोप नहीं लगा सकते कि चुनाव है इसलिए चुनाव से पहले डराने के लिए ऐसा किया जा रहा है। कोई चुनाव नहीं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में 2024 में चुनाव है, पहले लोकसभा का है, उसके बाद विधानसभा का है। तो ऐसा नहीं कि विधानसभा का चुनाव होने जा रहा है दो महीने में, तीन महीने में, या ये चल रहा है उस समय ये एक्शन हो रहा है। तो जब भी एक्शन होता है तो सवाल टाइमिंग को लेकर उठाया जाता है कि इस समय क्यों हो रहा है। तो भाई लीजिए, अब कोई चुनाव नहीं है तब ये हो रहा है। उद्धव ठाकरे के मुंह से कोई शब्द निकल नहीं रहा है इसके बारे में। कांग्रेस को समझ में नहीं आ रहा है कि वो स्टैंड क्या ले, क्योंकि शिवसेना और एनसीपी दोनों मिलकर जो है, दूसरे दलों से मिलकर जो राष्ट्रीय विकल्प बनाना चाहती हैं, राष्ट्रीय मोर्चा बनाना चाहती हैं, उस, उससे कांग्रेस को अलग रखना चाहती हैं। कांग्रेस को बातचीत में शामिल नहीं किया जा रहा है। कांग्रेस को एक तरह से कई पार्टियां, जैसे ममता बनर्जी की पार्टी है या के चंद्रशेखर राव की पार्टी है या दूसरी कई पार्टियां हैं जो टारगेट करती हैं, जो जिनका कहना है कि कांग्रेस को किसी भी विपक्षी एकता की कोशिश में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। अब शिवसेना दोनों तरफ खेलती है। उसको मालूम है कि अगर वो उसने एकदम क्लियर स्टैंड ले लिया कांग्रेस के खिलाफ तो उसकी सरकार चली जाएगी।
तो कांग्रेस के खिलाफ खुलकर कुछ बोलते नहीं, लेकिन जो कांग्रेस को, को हटाकर या कांग्रेस को दरकिनार करके जो मोर्चा बनता है उस, उसमें भी शरीक हैं। अभी हाल ही में मुलाकात हुई है के चंद्रशेखर राव और उद्धव ठाकरे की। उससे पहले ममता बनर्जी मिलने आई थी SharadPawar से और उद्धव ठाकरे के बेटे से मिलकर गई। तो ये जो दोहरा खेल चल रहा है, ये, ये असल में इस सरकार के लिए, महाराष्ट्र की सरकार की बात कर रहा हूँ, उसको अस्थिर करने के लिए अपने आप में ही काफ़ी है। तो मैं जो बात कह रहा हूँ काफ़ी दिनों से कि महाराष्ट्र की महाराष्ट्र विकास आघाड़ी सरकार जो है, गठबंधन सरकार, ये अपने ही बोझ से गिरेगी, इसको किसी को गिराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और उस, उस दिन जैसे जैसे दिन बीत रहा है वैसे वैसे सरकार के, के अंदर के जो, जो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं वो सामने आ रहे हैं। लेकिन सबसे मुश्किल में जो है, अगर कोई है तो SharadPawar है। उनको समझ में नहीं आ रहा है। मोदी ने उनको ऐसा चकरघिन्नी बना दिया है कि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि किस तरफ रहें, दोस्ती करें दुश्मनी करें। दुश्मनी करने की ताकत नहीं है, दोस्ती करने से डर लगता है कि दोस्ती कर भी लेंगे। वही हाल है जो जगन रेड्डी का है। जगन रेड्डी एक समय दोस्ती करने के लिए बड़ी कोशिश कर रहे थे कि बीजेपी से दोस्ती हो जाए, प्रधानमंत्री से हो जाए, तो वो जो डीए का केस है उनके खिलाफ चल रहा है कोर्ट में, डिसप्रोपोर्शनेट एसेट का, उसमें कुछ मदद मिल जाएगी। तो उनको बताया गया कि इस उम्मीद में मत आइएगा, जिस दिन अदालत का शिकंजा कसेगा ये लोग आपको ऐसे छोड़ देंगे। तो इसलिए वो फिर एनडीए में आने का, साथ आने का ये सब इरादा उन्होंने छोड़ दिया। SharadPawar की भी मुश्किल यही है कि ले देकर महाराष्ट्र में किसी तरह से सत्ता है जिसकी कुंजी उनके पास है, उसको वो गिराना नहीं चाहते। एक हद के बाद मोदी को नाराज़ नहीं करना चाहते। तो ये, ये जो वो रस्सी पर चल रहे हैं, कब संतुलन बिगड़ेगा और कब गिर जाएंगे कुछ पता नहीं। लेकिन मानना पड़ेगा NarendraModi की राजनीति, उनकी रणनीति की, वो इस बात की हवा भी नहीं लगने देते कि, कि जिसके बारे में बोल रहे हैं, अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, उसके, उसके खिलाफ उन्हीं की सरकार की एजेंसियां कार्रवाई भी कर सकती हैं। उन्हीं की सरकार की एजेंसियां उनके करीबी लोगों के, के इर्द गिर्द घेरा कर सकती हैं। ये एक ऐसी सरकार है जो गैर कानूनी काम करने वालों से कोई समझौता नहीं करती। वहाँ कोई रिश्तेदारी, कोई दोस्ती काम नहीं आती है। ये SharadPawar को एहसास हो रहा है, लेकिन उनके सामने विकल्प नहीं है। वो कुछ कर नहीं सकते सिवाय इसके कि आलोचना करें, बोलें कि ये पॉलिटिकल वेंडेटा है, सरकारी केंद्रीय एजेंसियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है। इससे ज़्यादा वो कुछ करने की स्थिति में नहीं है। ऐसी बेबसी SharadPawar की कभी नहीं रही हो।
अपने राजनीतिक जीवन के अंतिम पड़ाव में SharadPawar एक ऐसे बेबस नेता के रूप में नज़र आ रहे हैं जो चाहता है जो करना, उसको करने की हिम्मत नहीं हो रही है। कर पाए नहीं कर पाए वो तो बाद की बात है, वो करने की हिम्मत भी नहीं हो रही है उनकी। इसलिए आप देखेंगे कि वो एक कदम आगे चलते हैं तो दो नहीं तीन कदम पीछे जाते हैं, और ये सिलसिला चलता रहेगा, ये रुकने वाला नहीं है, क्योंकि अतीत आपका पीछा नहीं छोड़ता। और कर्म वो तो लौट लौट कर आता ही रहता है। वही SharadPawar के साथ हो रहा है। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।